हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं allstudyeasily चैनल। आज हम आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं, साइंस का है। ये देखिए मेरे पास एम बी डी है, एन सी आर टी की है। क्वेश्चन है इसमें, अनाज, दाल, फल तथा sabjiyon se hame kya prapat hota hai। तो आप इसको समझना, रटना नहीं है। अनाज हमें कार्बोहाइड्रेट प्रदान करते हैं। अनाज क्या करते हैं? हमें कार्बोहाइड्रेट प्रदान करते हैं, जो शरीर के पोषक के लिए बहुत उपयोगी होता है। जो हमारे शरीर यानी हमारी बॉडी के लिए क्या है, बहुत पोषक, बहुत उपयोगी होता है। ये हमें गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा तथा ज्वार से प्राप्त होते हैं। कार्बोहाइड्रेट हमें किससे होते हैं, मिलते हैं पोषक तत्व हमें गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, ज्वार से प्राप्त होते हैं। इनसे हमें ऊर्जा मिलती है। इनसे क्या मिलती है हमें? ऊर्जा यानी कि एनर्जी मिलती है। दालों से हमें प्रोटीन प्राप्त होता है। सभी को पता है ना, दाल से क्या मिलता है? प्रोटीन प्राप्त होता है। यह चना, मटर, उड़द, मूंग, अरहर और मसूर में होता है। किसमें होता है प्रोटीन? चना, मटर, उड़द, मूंग, अरहर और मसूर में होता है प्रोटीन। फलों और sabjiyon से विटामिन, खनिज लवणों की अतिरिक्त कुछ मात्रा में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा भी प्राप्त होती है। देखिए सब्जी से हमें क्या है, पहला तो विटामिन मिलता है, खनिज लवण भी मिलते हैं, ठीक है। कुछ सब्जियां ऐसी हैं जिनसे प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट और वसा भी मिलता है, ठीक है। तो समझ में आ गया, अनाज से क्या है, पहला तो हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है, ठीक है, अनाज से, और पोषक तत्व मिलते हैं। उसके बाद है दाल, ठीक है। दालों से हमें क्या मिलता है, प्रोटीन मिलता है। sabjiyon से हमें क्या मिलता है, विटामिन मिलते हैं, खनिज लवण मिलते हैं और साथ में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा भी मिलते हैं, ठीक है। अब पूछेंगे कौन कौन सी दालों से हमें प्र-, प्रोटीन मिलता है, तो चना, मटर, उड़द, मूंग, अरहर, मसूर, इन दालों से हमें क्या प्रोटीन मिलता है। अगर विटामिन पूछ लेंगे, विटामिन किन से मिलता है, sabjiyon से हमें विटामिन मिलता है। कुछ सब्जियां ऐसी हैं जिनमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा भी मिलता है। कार्बोहाइड्रेट किससे मिलता है, अनाज से मिलता है। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाएं ऐसे आने वाली वीडियोस के लिए। Thank you. अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।